यो में बेके ना, नॉट जड़ी हापी दो पीते 24 घंटों की बात करें तो महराश्ट में 778 ने मरीज मिले हैं पूरे देश में अवल है महराश्ट कोरोना पॉजिटिव मामलों में और पूरे देश में पहली बार महराश्ट से खबर आई कि कोई मंत्री कोरोना पॉजिटिव पाए गए है अब तक 6427 लोग संक्रमित हो चुके हैं जिन में से 283 लोगों की मौट हो चुकी है मुंबई की बात करें अकेले मुंबई की बात करें तो कोरोना मरीजों की तादाद यहाँ पर 4205 हो चुकी है अकेले मुंबई में कोरोना से अब तक 166 मरीजों की मौत हो चुकी है तो बीते 24 घंटों की बात करें तो कोरोना का वायरस मुंबई में 6 लोगों की जान ले चुका धारावी में बीते 24 घंटे में 25 केस सामने आया अपर धारावी में 214 कोरोना पॉजिटिव हो चुक है और सबसे बड़ी चुनोती अगर मुंबई के लिए है तो धारावी क्योंकि जिस तरह से सघन बस्ती है और जो रखतार है उसे काबू में पाना सबसे बड़ी चुनोती है और अब देखिए मुंबई में क्यों तेजी से घूम रहा है कोरोना का मीटर वीमसी कमिशनर बताएंगे कैसे जीतेंगे कोरोना से जंग हमारे वरिष्ट सहुगी साहिल जोशी ने उनसे खास बात चित की तो महराष्ट में लगातार करोना मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है जो अभी अभी रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक 778 नए मरीज महराष्ट में पाए गए है महराष्ट की संख्या 6427 तक पहुँच गई है लेकिन महराष्ट में भी जाहिर सी बात है कि मुंबई में सबसे जादा मरीज इस वक्त है 4205 मरीज मुंबई में पाए गए है और अकेले मुंबई में पिछले 24 घंटे में ये संख्या करीब 552 मरीजों से बढ़ी हुई है 283 मौते पूरे महराष्ट में हुई है और 161 मौते इस में से सिर्फ मुंबई में हो चुकी है और इस पूरे घटना करम पर किस तरीके से हम करोना की इस लडाई में उसको रोकने की कोशिश कर रहे है उस पर बात करने के लिए हमारे साथ है BMC के कमिश्टर प्रवीन परदेशी और वो खुद हमें बताएंगे कि किस तरीके से मुंबई में किस तरीके से टेस्ट किये जा रहे है किस तरीके से उसको रोकने की कोशिश की जा रहे है परदिशी सर आज तक में आने के लिए सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया शुरुवात इसी से होगी कि 552 नए केसिस मुंबई में लगातार जो आकड़ा है वो बढ़ रहा है क्या वजह आप बता सकते हैं कि क्यों यह आकड़ा लगातार बढ़ रहा है क्या हमारी कंटेन्मेंट जोन की पॉलिसी कहा तक सफल हुई है यहां से हम सबसे पहले शुरुवात करेंगे तो यह इन्फोर्मेशन सब को देना बहुत ही जरूरी है तो यह आकड़ा बहुत बढ़ने का में कारण यह है कि हम लोग की टेस्टिंग जो हमने साउथ कोरिया में भी देखा कि जहां टेस्टिंग होता नहीं था महां कंट्रोल नहीं आ सका तो अब अगर आप देख सकते हैं तो हमने 4270 प्रकी 10 लाग टेस्टिंग किया है 55,000 पूरे बड़े-बड़े स्टेट्स हैं जैसे केरला सिर्फ 21,000 टेस्ट किया हमारे से आधी भी टेस्ट नहीं किया दिल्ली जो बहुत बड़ा शहर है 27,000 सिर्फ टेस्ट किया हमें 55,000 टेस्ट किया तो इसका परिणाम ऐसा होता है आप देखेंगे कि जैसे हम टेस्ट बढ़ाते हैं तो वैसी संख्या रोज बढ़ती है अगर हम यह टेस्ट बढ़ा ही नहीं यह पीली लाइन अबर देखे है कि जितने जादे positive cases हमको भाs द्यान में आते हैं तो उनके हम context या उनके जो संपर्ख में आए हुए उनको trace कर सकते हैं आज हमारे एक लाउख से थोड़ा कम इतने लोग हमने trace किया और इसको trace करने का फाएदा यह होता है कि उसमें से जो लोग ज्यादा से ज्यादा इनक इनके संपत में आया हैं, उनको हम institutional quarantine में रख सकते हैं, ताकि इनसे दूसरों को ये spread ना हो, आप पूछते हैं, तो हमारा containment zone का policy बहुत ही strong policy है, slum area के 326 ऐसे containment zones बनाए हैं, और जो buildings में बहुत ज्यादा cases है, ऐसे 447 हैं, तो इस containment zone में लोगों को हम लोग खाना और अन्म पूर करने का देखते हैं, पर उनके लोग बाहर नहीं आ सकते हैं, बाहर से कोई लोग अंदर नहीं जाते हैं, तो मुझे लग रहा है कि containment zone का अभी फायदा इसलिए दिख रहा है कि दोनों वरली कोली वाड़ा और सबसे बढ़ा जिसके बारे में लोग बहुत डर रहे हैं, धार 12 मार्च को मुंबई में पहला केस पाया गया था, आज हम 23 अप्रेल को बात कर रहे हैं, तीन मई तक यहां पर लॉग डाउन की गोश्टा है, आज की स्थिती में यह प्रेडिक्शन हम नहीं जाना चाहते हैं, क्योंकि अलग तरीके का epidemic है, लेकिन जो कर्व फ्लाट होने की बात की जाती है, क्योंकि अभी तो हमारा rising curve है, flat curve की बात हम कब से करना शुरू कर सकते हैं, किस तरीके से हम यहां तक पहुंच सकते हैं, यह एक सबसे बड़ा सवाल है, तो इसमें बहुत बड़ी बात ऐसी होती है कि rate of doubling क्या है, तो कुछ 10 दिन पेले बंबई का rate of doubling अभी खोशिश है, तो अगर यह rate of doubling 10 या 14 दिन होता है, 14 दिन तक का अगर doubling rate हो गया, तो 14 दिन में जो लोग के admit होते हैं, उनका release हो जाता है, और नए cases अगर आए भी, तो हमारी hospital की bed capacity यह नहीं होगी, ओवर्वल्म नहीं होगी, तो अबर अभी हमने doubling rate को काफी धीमा कर ग इसका फ़ड़ा फाइदावा है, containment zones और contact tracing और contact tracing के लोगों को quarantine में रखना है, इसका फाइदावा है, एक सवाल यह भी है कि पिछले हफते जो testing protocol है, जाहिर से बाते ICMR की guideline के अनुसार उसको change किया गया था, लेकिन कुल मिला कर, फिलहाल मुंबई में हम जो symptomatic patients हैं, या जो sympt symptomatic high risk contacts है, उसको हम test कर रहे हैं, या पहले हम asymptomatic contacts को भी test करते थे, लेकिन आज ऐसी स्थितिय नहीं है, उसके बावजूद यह case बढ़ रहे है, तो क्या आपको लगता है कि जो मांग की जा रही है, एक rapid testing की मांग की जा रही है, तो यह बात गलत है, जैसे हम लोग अभी भी होगा उसका contact, तो उसको पाचवे या सातवे दिन टेस्ट करना पड़ता है, पहले दिन नहीं टेस्ट करना पड़ता है contact, पहले दिन टेस्ट करने से negative false आता है, तो हमारी जो return guideline से पाचवे या सातवे दिन है, और आपने देखा होगा, कि अभी तक जितने भी हमको positives मिले है उसमें सबसे ज़्यादा positives contact से बिले वाई है, तो हमारे करीवन 1400 positives हमने contacts की testing करके हमको बिले वाई है, तो इसमें कोई भी प्रोटोकॉल में नहीं है, प्रोटोकॉल में हमने clarification किया है, और इस clarification का फायदा यह वा है, पहले हमारी जो rate of positivity थी, वो 3 या 4% थी, तो अभी अगर आप देख सकते हैं कि हमने targeting किया है, इतने ज़्यादा test करने की बावजूद भी यह जो rate of positivity है, यह बड़ा important factor है, इसमें जाना जाता हूँ, तो यह देखिए, तो यह जो rate of हमारी positivity है, वो करीबन 7% तक चले गई है, मतलब हमारों का targeting ज़्यादा सही हो पा रहा है, यह तो यह 6.7% तक हमारी positivity rate है, यह इसी लिए मिल रहा है क्योंकि हम साथवे दिन को निकरतम इसको करते हैं और fever clinics लेते हैं, fever clinics में जिसको भी fever है, उनकी भी हम लोग testing कर रहे हैं, जाए उनका contact हो किसी से नई या ना, तो इसमें भी हमको क्या dead bodies का भी COVID testing किया जा रहा है, क्या dead bodies का भी COVID testing किया जा रहा है, क्योंकि उसको लेकर भी काफी सवाल उठाए गए थे, विशह ऐसा है कि dead body का ICMR की guideline के फर्माने कोई testing नहीं किया जाता है, परन्तु उनका जो burial है, burial full precaution के साथ किया जाता है, जो बनाया गया है ICMR में अगर मुस्लिम dead body हो, तो उसको plastic bag में जाके दपनाया जाता है, या पिर cremation के लिए भी कम से कम लोगों के साथ उसका cremation किया जाता है ठीक है, सर आखिर में ये जानना काफी जरूरी है लोगों के लिए, क्या rapid testing मुंबई में किया जाएगा, क्यूंकि अब केंडर सरकार ने भी कहा था, हलागि दो दिन रुखने के लिए कहा था, लेकिन rapid testing kids काफी संख्या में भेजने की बात चल रही थी, क्या मुंबई में rapid testing किया जाएगा, ताकि जादा से जादा contact tracing किया जाए, जादा से जादा लोगों तक पहुँचा जाए, एक, और दूसरी आखिर में ये बात भी समझनी होगी, कि आपका पहले मानना थे कि May 1st week तक हम curve flatten कर पाएंगे, तो क्या अभी भी आपको लगता है कि 10-15 दिन के बाद हम curve flatten कर पाएंगे, जो मुंबई के लिए बहुत जरूरी होगा. सब चीज निश्चित हो गई, ये COVID ने पूरी दुनिया को बदल दिया है, पूरी चीज अनिश्चित हो गई, कोई भी yes hazard करना कि बना दिन में क्या होगा, ये बताना मुश्किल है, कोई बड़े advance देश भी इसका नहीं कर पाएंगे, जो हमको अभी समझता है, वो कर रहे है अपने rapid test की बात की तो हमने rapid test की procurement की वही है, परनतो अभी उस test का result बराबर नहीं है, इसलिए हमने उसको hold back किया है, हमने दो और innovations किया है, एक है कि जो ही antibodies जिसमें तयार हो गए हैं, ऐसे cured patients जो हैं, उनका plasma collection का protocol हमने शुरू कर लिया है, और plasma research हमारा शुरू हो गया है, क्य इस patients का cure हो गया है, उसके blood में ये antibodies होते हैं, और हमारा वो plasma का research का सुर्वार में experts, doctors के साथ चुरू हो गया, दूसरा चीज हमने देखा, कि PCR test जो है, वो करने के पहले x-ray या digital x-ray से भी बहुत जल्दी हमको ये result मिल सकता है, तो हमने mobile digital x-ray slum areas में शुरू किया है, और hospitals में भी शुरू किया है, और आप देख सकते हैं कि 2133 हमने total scans किया है, जिससे हमको test करने के पहले, तो ये test को चो भी घंटा का result लगता है, इसमें इम्मीजेटली दो मिनिट में समझ जाते है, और ऐसे patients को फिर हम लोग COVID की treatment है, वो कर सकते हैं, तो ये दो innovations हमने किया, बिलकुल आखिर में mortality rate को लेकर भी सवाल है, महराष्ट में और मुंबई में mortality rate जादा है, कल हमने सुना कि आरोग्या मंत्री कह रहे थे कि 7 से घटकर अब 5 हो गया है, तो ये अच्छी बात है, लेकिन क्या मुंबई में भी mortality rate हम control कर पाएं, क्योंकि देश में अगर देखें, तो जे सेंट्रल टीम है, सेंट्रल टीम ने बताया कि हमारा mortality rate 4.6 है, जो ज्यादा है, परन्तु पहले जो 6 तक पहुच गया था, उससे तो बहुत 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 है, और दूसरी चीज़ आप आश्चरे की देख सकते हैं, जो मैं ये screen share करके आपको बताना चाहता हूँ, तो जैसे अभी 2017 है, तो उसके अंदर hypertension, heart attack, diabetes, यह सब मिला कि सिर्फ 729 डेट्स थे, 2018 में 833 थे और 2019 में 937 थे, परन्तु 2020 जब COVID चल रहा है, तो ये डेट्स कम होंके 595 हो गया, तो मतलब कि death rate कम होंके नहीं है, पिछले किनो वर्षों के साथ, तो इसमें ऐसा हो रहा है, कि बहुत ही बड़े पैमाने में, जो deaths पहले दूसरे कारणों के वज़े से होते थे, उसके अंदर COVID का factor जुड़ गया है, इसलिए इसको हम लोग अभी control करने के लिए COVID के लिए नहीं रहा देख रहे हैं, जो भी लोग heart attack, diabetes, या pneumonia से सफर कर रहे हैं, और जिनका age ज़्याद समझ रहा है कि यही लोग last minute COVID जैसे infection से मृत्यू में पढ़ रहे हैं, तो इसको death rate इसका कमी से खुश है, अब यह तो central team को खुशना पढ़ेगा, पर central team ने यह जो रूट दो point बता है कि rate of doubling अपना सुझ रहा है, 4.6% death rate आया है, जो इसको और भी हम लोग कोशिश करेंगे, बहुत बहुत शुक्रिया परदेशी सर आपने हमसे बात की और आपने आपका पूरा presentation मुंबई करों के सामने रखा कि किस तरीके से BMC आखिरकार लड़ना चाहती है, COVID के फैलाव को रोखने के लिए और क्या सस्कुच में इस वक्त डरने की जरूरत है, धारावी में किस त पर अफस्यारी नेगेटिव ख़बरों के बीच एक गुड नियूज आई, कोरोना पॉजिटिव प्रेगनेट महिलाओं ने स्वस्त बच्चों को जन्म दिया, एक केस में बच्चा नेगेटिव आया, दूसरे केस में रिपोर्ट का इंतजार है भाराष्ट के और अंगबाद के सिवल अस्पताल में पैदा हुई ये बच्ची बहुत धाग्यशाली है, मा कोरोना पॉजिटिव है और बच्ची नेगेटिव आई है, पर कोरोना के वज़े से इस मासूम को अपनी मा तरस परश्ट तक रही मिला, पैदा होते ही मा से पैली सकते हैं, तो फिर हमने उसकी निगरानी अलग डर्सिंग स्टाफ और एक डॉक्टर इमकी डूटी लगा के वो सब लड़की की देखबाल करते थे, और मा का दूप जो निकाल कर वो बच्ची को पिला दे थे, और एक दिन ऐसा लगा कि बच्ची के और मा का भृयों क मुंबई के नानावती अस्किताल में भी दो कोविद-19 पॉजिटिव महिलाओं ने स्वस्त बच्चों को जन दिया है, यहां पर भी पूरा ध्यान रखा जा रहा है कि मा और बच्चे के बीच संपर्क ना हो पहली डिलिवरी 11 अप्रेल को हुई और दूसरी डिलिवरी 22 अप्रेल को हुई है, जच्चा बच्चा दोनों स्वस्त है, बच्चे के कोविट टेस्टिंग भेजी गए है, रिपोर्ट्स अवेटेड है, जच्चा बच्चे को अलग आईसोलेशन वार्ड में रखा है, मद मुंबई के एक होस्पिटाल में जहां पर दो महिला प्रेगनेंट महिला जो करोना वाइरस से पेडित है, उन्होंने दो स्वस्त बच्चों को जन दिया है, काफी खास दियान रखा गया था कि महिला और बच्चे एक दूसरे को एक कॉंटेक्ट में नहीं आए जब उनकी डिलिवरी हो रही हो, दोनों बच्चों को आइसोलेशन वार्ड में रखा गया है और दोनों की हालत बिलकुल स्थिर है, नानावती अस्पिताल में पैदा हुए इन बच्चों का कुरोना का टेस्ट भी नहीं हुआ है, तीसरे और आठफे दिन बच्चों का टेस्ट होगा बच्चे फिलहाल बिलकुल स्वस्थ है, और अंगाबास से इसरार चिष्टी और मुम्मई से सौरफ वक्तानिया के साथ, आज तक ब्योरो